Current Siksha YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं डेली Current Affairs का 5 January 2023 का जो Current Affairs का न्यूज है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है, in which state Gaan Ngai Gaan Ngai festival is celebrated. इस राज्य में गान नगाई उत्सव मनाया जाता है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर में गान नगई जो फेस्टिवल है इसको मनाया जाता है। और यह क्या है, पोस्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल है। Post harvest, post harvest festival है जिसे मणिपुर में मनाया जाता है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर। अगला है दूसरा question, HDFC has partnership with which company for its digital transformation. जो एचडीएफसी बैंक है वह अपने डिजिटल परिवर्तन के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, HDFC bank है वह माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है इसके साथ एक साझेदारी किया है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, माइक्रोसॉफ्ट के साथ यह साझेदारी किया है। अगला है तीसरा number question, first country in Asia to launch hydrogen power train. Hydrogen संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चीन जो है वह एशिया का पहला देश बन गया है जो कि हाइड्रोजन पावर्ड ट्रेन को स्टार्ट किया है, यानी हाइड्रोजन संचालित ट्रेन को शुरू किया है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चीन। और विश्व में जर्मनी जो है वह जर्मनी है पहला हाइड्रोजन से संचालित ट्रेन को शुरू किया गया है। तो एशिया में पहला पूछेगा तो उसका उत्तर होगा चीन, और विश्व में पहला है तो जर्मनी। तो विश्व का पहला हाइड्रोजन जो संचालित ट्रेन है वह जर्मनी में जो है देश वह स्टार्ट किया है इसको। और यह ट्रेन को पहले ऑपरेट किया गया था वैसा ट्रैक पर जहां इलेक्ट्रिक सप्लाई जो है वह कम है, तो उस जगह पर इस ट्रेन को पहले संचालित किया गया था जर्मनी में, जो कि फ्यूल सेल से जनरेट पावर को जनरेट करता है। और यह जो है का ग्रीनेस्ट और क्लीनेस्ट ट्रेन फ्लीट एवर है, क्योंकि इसके द्वारा पॉल्यूशन भी नहीं होता है, जिससे इन्वायरमेंट को क्षति भी नहीं होता है। तो अगर हमको पूछेगा क्वेश्चन, एशिया का पहला हाइड्रोजन संचालित ट्रेन चलाने वाला पहला देश है चीन, और विश्व का पहला हाइड्रोजन संचालित चलाने वाला ट्रेन है जर्मनी।
अगला क्वेश्चन है, which is the world longest river cruise? दुनिया का सबसे लंबा नदी क्रूज कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Ganga Vilas. Ganga Vilas जो क्रूज है इसको पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है, शुरू किया गया है। और इसका जो रूट है वह वाराणसी से पटना होते हुए कोलकाता, ढाका और लास्ट में हो जाएगी आसाम के डिब्रूगढ़ में। यह क्या रूट है? यह रिवर क्रू का। तो सही उत्तर है option number A, Ganga Vilas इसका नाम रखा गया है, जो विश्व का सबसे लंबा नदी क्रूज है। अगला क्वेश्चन है, how many electric buses launched in Delhi under FAME India phase two scheme? FAME India चरण दो योजना के तहत दिल्ली में कितनी इलेक्ट्रिक बसें लॉन्च की गई है? तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन नंबर सी, टोटल 50 बसें को लॉन्च किया गया है फेम इंडिया चरण दो के तहत। और जो फेम इंडिया स्कीम है यह इंडियन गवर्नमेंट का स्कीम है, जिसके द्वारा यह क्या प्रमोट करता है, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्रमोट करने का यह एक स्कीम है। अगला क्वेश्चन है, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू इनॉग्रेट्स संविधान उद्यान एट विच प्लेस? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस स्थान पर संविधान उद्यान का उद्घाटन किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जयपुर में संविधान उद्यान का उद्घाटन किया गया है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, Siyom bridge is inaugurated at which place? Siyom पुल का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसे अरुणाचल प्रदेश में सियोम पुल का उद्घाटन किया गया है। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका option number D, Arunachal Pradesh. और इसे भारत के डिफेंस मिनिस्टर हैं श्री राजनाथ सिंह ने इसका उद्घाटन किया है। नेक्स्ट हम लोग सियोम ब्रिज के बारे में कुछ पॉइंट हम लोग देखते हैं। तो यह क्या एक 100 मीटर का एक स्टील आर्क सुपर स्ट्रक्चर है जो कि आलो इंकियोंग रोड पर यह स्थित है और West Siang and Upper Siang district को यह जोड़ता है। और यह जो इसको बनाया है वह बीआरओ ने बनाया है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इसे इस पुल को बनाया है। और इसके द्वारा क्या फायदा होगा कि जितने भी हेवी इक्विपमेंट्स होंगे उसको मूवमेंट में आसान होगा और जो मूवमेंट ऑफ ट्रूप्स जो मूव करेगा उसमें भी इसे ज्यादा तेजी से किया जा सकेगा। अगला क्वेश्चन है, who inaugurated Hundred eighth Indian Science Congress event 108वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number A, Narendra Modi जो है भारत के प्रधानमंत्री, उन्होंने वर्चुअल, वर्चुअली 108वें भारतीय विज्ञान कांग्रेस कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। अगला है नौवां question, India's first green hydrogen blending operation in the piped natural gas network is started at. Piped natural gas network में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन सम्मिश्रण ऑपरेशन कहां शुरू हुआ था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह क्या गुजरात में शुरू हुआ था और इसे एनटीपीसी कावस में शुरू किया गया है। एनटीपीसी कावस में इसे शुरू किया गया है। यह जो है एनटीपीसी और गुजरात गैस, गुजरात गैस के सहयोग से इसे शुरू किया गया है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। तो ऑप्शन ए इसका सही है गुजरात। अगला है दसवां number question, which state government will decide to abolish revenue police system. कौन सी राज्य सरकार राजस्व पुलिस प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लेगी? तो सही उत्तर है इसका ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड जो सरकार है वह राजस्व पुलिस प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लेगी। इसका ऑप्शन डी है सही उत्तर। अगला है ग्यारहवां number question, which state government launched Sukhashray Sahayata Kosh. किस राज्य सरकार ने सुखाश्रय सहायता कोष का शुभारंभ किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C Himachal Pradesh का जो सरकार है वह सुखाश्रय सहायता कोष का शुभारंभ किया है। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। अगला है बारहवां number question, which company has build the K nine Vajraj. किस कंपनी ने के नाइन वज्राज का निर्माण किया है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा option number B Larsen and Toubro जो कंपनी है वह के नाइन वज्राज का निर्माण किया है। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, who becomes the first women officer to be operationally deployed in the Siachen. Siachen में ऑपरेशनल रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो इसका सही उत्तर है option number D Shiva Chauhan जो है वह शिवा चौहान जो है वह पहली महिला बनी है जो कि ऑपरेशनल रूप से सियाचिन में तैनात हुई है। अगला है चौदहवां number question, when is World Braille Day celebrated, यानी विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है?
तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, 4 जनवरी को विश्व ब्रेल डे मनाया जाता है। तो सही उत्तर है option number B, option B इसका सही है 4 जनवरी, क्योंकि 4 जनवरी 1908 ईस्वी को लुइस ब्रेल का जन्म हुआ था, लुइस ब्रेल का जन्म हुआ था। नेक्स्ट हम लोग कल का जो क्वेश्चन दिए थे उसका हम लोग सॉल्यूशन देखते हैं। तो कल जो क्वेश्चन था, नीरज गुप्ता समिति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो नीरज गुप्ता समिति है वह कैशलेस ट्रांजैक्शन यानी कैशलेस लेन देन से संबंधित है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। और आज का जो क्वेश्चन दे रहे हैं, तो आज का क्वेश्चन है which of the following is largest ecosystem of the world. निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है? तो इसका सही उत्तर है आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को आप शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।